नमस्कार, आप देख रहे हैं न्यूज़ नेशन और मैं हूं अखिल गुप्ता। भारत और अफगानिस्तान के बीच आज 3 मैचों की टी ट्वेंटी सीरीज का दूसरा मुकाबला खेला जाना है। ये मुकाबला शाम 7 बजे से शुरू होगा और मैच इंदौर के होलकर क्रिकेट स्टेडियम में खेला जाएगा। मैच में टीम इंडिया सीरीज सील करने के इरादे से मैदान पर उतरेगी, जबकि मेहमान अफगानिस्तान के लिए ये मुकाबला करो या मरो से कम नहीं होने वाला है। अफगानिस्तान की टीम अगर आज ये मुकाबला हार गई तो ये टी ट्वेंटी सीरीज भी गंवा बैठेगी। आगामी टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप से पहले भारत और अफगानिस्तान दोनों ही टीमों के लिए इस सीरीज़ की काफ़ी ज़्यादा अहमियत है। वैसे इस मैच को लेकर क्रिकेटिंग वर्ल्ड में एक अलग ही क्रेज़ देखने को मिल रहा है। खास तौर पे भारतीय क्रिकेट फैंस तो आज का मुकाबला बिल्कुल भी मिस नहीं करने वाले। जी हाँ, मिस करे भी क्यों भाई, 14 महीनों के बाद आज टी ट्वेंटी इंटरनेशनल में विराट कोहली की वापसी जो होने वाली है। यानी कि आज के मैच में रोको की जोड़ी यानी कि rohit sharma और विराट कोहली की जोड़ी लगभग 14 महीनों के बाद इंटरनेशनल टी ट्वेंटी मुकाबला खेलती हुई नजर आएगी। वाकई में इस मैच के लिए एक्साइटमेंट देखते ही बनता है। लेकिन क्या आप जानते हैं कि आज इंदौर में Weather कैसा होने वाला है? कहीं बारिश की मार इस मैच के मज़े को किरकिरा तो नहीं करने वाली? तो चलिए जानते हैं कि आज इंदौर में Weather कैसा होगा। बात अगर इंदौर के Weather Report की करें, इंदौर में भारत और अफगानिस्तान के बीच खेले जाने वाले मुकाबले के दिन न्यूनतम तापमान 15 डिग्री रहने का अनुमान है। मौसम वेबसाइट एक्यू Weather के मुताबिक दिन का अधिकतम तापमान 27 डिग्री रहने की उम्मीद है। यहाँ मोहाली की तरह कड़ाके की ठंड नहीं है, हालांकि कोहरा देखने को मिल सकता है। इस मैच में ओस की भूमिका भी अहम रहने वाली है। टॉस जीतने वाली टीम यहां पहले बल्लेबाजी करना चाहेगी। आपको बता दें कि इस मैच में बारिश की कोई भी संभावना नहीं है, यानी कि फैंस को rohit sharma और विराट कोहली के बल्ले से जमकर चौके छक्के देखने को मिल सकते हैं। बात अगर होलकर स्टेडियम की पिच रिपोर्ट की की जाए तो इंदौर के होलकर क्रिकेट स्टेडियम की पिच पर बल्लेबाजों का बोलबाला रहेगा। छोटी बाउंड्री होने की वजह से बल्लेबाजों के बल्ले से जमकर चौके और छक्के देखने को मिल सकते हैं। इस विकेट पर औसतन स्कोर 210 रन रहा है, जिससे पता चलता है कि यहाँ बल्लेबाजों का राज देखने को मिलता है। जी हाँ, तो पिच रिपोर्ट तो बता रही है कि आज के मैच में जमकर चौके और छक्कों की बारिश होने वाली है। यानी कि एक बात तो तय है, टीम इंडिया पहले बल्लेबाजी करे या टारगेट का पीछा करे, फैंस को मज़ा बहुत आने वाला है। हालांकि अगर टीम इंडिया की संभावित प्लेइंग 11 की बात की जाए तो उसमें कप्तान rohit sharma, यशस्वी जायसवाल, हो सकता है शुभमन गिल की जगह आज यशस्वी जायसवाल को मौका मिले। नंबर 3 पर विराट कोहली, फिर पिछले मैच के हीरो शिवम दुबे, विकेटकीपर के तौर पर जितेश शर्मा, रिंकू सिंह, अक्षर पटेल, लोकल बॉय आवेश खान, मुकेश कुमार, अर्शदीप सिंह और रवि बिश्नोई को प्लेइंग 11 में देखा जा सकता है। बात अगर अफगानिस्तान की संभावित प्लेइंग 11 की करें तो इसमें इब्राहिम जदरान कप्तान, रहमानुल्लाह गुरबाज, रहमत शाह, अजमतुल्लाह उमरजई, इकराम अली खिल, मोहम्मद नबी, गुलबदीन नेब, करीम जन्नत, नवीन उल हक, फजल हक फरूकी और मुजीबुर रहमान को प्लेइंग 11 में देखा जा सकता है।
बात अगर अब तक भारत और अफगानिस्तान के बीच खेले गए हेड टू हेड मुकाबलों की की जाए तो दोनों देशों के बीच अब तक कुल छः टी मुकाबले खेले गए हैं, जिनमें पाँच में टीम इंडिया ने जीत का स्वाद चखा और एक मुकाबले का रिजल्ट नहीं आ सका। यानी कि अफगानिस्तान ने अभी तक टी ट्वेंटी इंटरनेशनल के हिस्ट्री में भारत को एक भी मुकाबला नहीं हराया है। आज भी टीम इंडिया यही चाहेगी कि इस जीत का सिलसिला ऐसे ही आगे बढ़ता रहे। आपको याद दिला दें कि पिछला मुकाबला मोहाली में खेला गया था, जहां पर rohit sharma की कप्तानी में टीम इंडिया ने छह विकेट से जीत अपने नाम की थी। मैच में शिवम दुबे ने गेंद और बल्ले से कमाल का परफॉर्मेंस किया था। उम्मीद है कि टीम इंडिया दूसरे मैच में भी अच्छा परफॉर्मेंस करेगी और आज ही सीरीज अपने नाम भी कर लेगी। आपकी इस मैच को लेकर क्या राय है कमेंट कर ज़रूर बताएं। साथ ही अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से सब्सक्राइब भी कर दें।